राम जन्मभूमि मामले में ऐतिहासिक फैसला सुनाने वाली सुप्रीम कोर्ट के संवैधानिक पीठ के पांच जजों को 22 जनवरी को राम मंदिर के Pran Pratishtha समारोह के लिए राज्य अतिथि के रूप में आमंत्रित किया गया है। ये जज हैं तत्कालीन चीफ जस्टिस रंजन गोगोई, जस्टिस शरद अरविंद बोबडे, जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़, जस्टिस अशोक भूषण, जस्टिस एस अब्दुल नजीर जो बेंच में शामिल रहे थे। आमंत्रितों में पूर्व प्रधान न्यायाधीशों, न्यायाधीशों और शीर्ष वकीलों सहित 50 से अधिक लोगों में न्यायविद भी शामिल है। इसके अलावा आमंत्रितों में सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता और पूर्व अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल भी शामिल है। जस्टिस रंजन गोगोई 17 नवंबर 2019 को सुप्रीम कोर्ट से सीजेआई के पद से रिटायर हुए थे। चार महीने के बाद राष्ट्रपति ने उन्हें राज्यसभा के सांसद के तौर पर मनोनीत किया था। वे राज्यसभा पहुंचने वाले तीसरे जज थे। हालांकि राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत पहले जज थे। जस्टिस शरद अरविंद बोबडे 23 अप्रैल 2021 को सीजेआई पद से रिटायर हुए थे। उन्होंने रंजन गोगोई की जगह ली थी। जस्टिस बोबडे आठ साल सुप्रीम कोर्ट के जज रहे। हालांकि रिटायरमेंट के बाद जस्टिस बोबडे ने कोई आधिकारिक सार्वजनिक पद नहीं संभाला। वे Maharashtra national law university Nagpur के चांसलर हैं। जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ भारत के मौजूदा सीजेआई। उन्होंने नवंबर 2022 में भारत के पचासवें चीफ जस्टिस के तौर पर शपथ ली। वे भारत के सबसे लंबे समय तक चीफ जस्टिस रहने वाले जस्टिस why we चंद्रचूड़ के बेटे हैं। जस्टिस अशोक भूषण जुलाई 2021 को रिटायर हुए थे। चार महीने बाद नवंबर में उन्हें national company law appellate tribunal का चेयरमैन बनाया गया। उनका कार्यकाल चार साल के लिए है। उनसे पहले ये पद 20 महीने तक खाली रहा था। कैबिनेट की अपॉइंटमेंट कमेटी ने अक्टूबर 2021 में उनकी नियुक्ति को मंजूरी दी थी। जस्टिस अब्दुल नजीर सुप्रीम कोर्ट से जनवरी 2023 में रिटायर हुए। एक महीने बाद उन्हें आंध्र प्रदेश का राज्यपाल बनाया गया है। वे Ayodhya मामले में फैसला सुनाने वाले पांच जजों में एकमात्र मुस्लिम थे। इतना ही नहीं, अब्दुल नजीर नोटबंदी को चुनौती देने वाली याचिका पर फैसला सुनाने वाले जजों की बेंच में भी शामिल थे। Bureau report.